सो हे गाइस, कैसे आप सभी? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। आज हम बात करने वाले हैं Coastguard के Stage 2 के बारे में। आपके Stage 2 में क्या होगा, कैसे होगा और कैसे आपको पास करना, ये सब कुछ जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। क्योंकि बहुत ज़्यादा आपका कमेंट आ रहा था कि सर हमारा स्टेज फर्स्ट हो चुका, लेकिन Stage 2 में क्या क्या होने वाला है इस बार, Please आप इसके ऊपर वीडियो बनाइए। तो भाई आपके लिए वीडियो आ चुका है, ए टू जेड जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप देने वाले हैं, तो अंत इस वीडियो को देखना। आज का वीडियो आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं करा, लाइक कर देना, शेयर कर देना। तो अब बात करते हैं हम आपके Stage 2 के बारे में। ये तो आपको पता होगा कि आपके Stage 2 में क्या होगा क्या नहीं, यदि नहीं पता है तो हम क्लियर कर देते हैं। नंबर एक दोस्तों आपका फिजिकल होगा, यानी कि पीएफटी होने वाला, फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा। नंबर दो आपका डीबी होने वाला, यानी कि आपको बता दें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका होगा। नंबर तीन आपका मेडिकल होने वाला, जी हाँ दोस्तों ऐड हो चुका है, इस बार आपका मेडिकल भी होगा। पिछली बार कोविड की सेकंड वेव की वजह से आपका मेडिकल नहीं हुआ था, केवल I N S Chilka में आपका मेडिकल हुआ था। लेकिन दोस्तों इस बार दो बार आपका मेडिकल होगा, एक तो आपका Stage 2 में, दोस्तों ध्यान दो इंपॉर्टेंट बात है, एक तो आपका Stage 2 में मेडिकल होने वाला है और एक आपका फाइनल मेडिकल होगा, वो होगा I N S Chilka में, स्टेज 3 में आपका मेडिकल होगा। ठीक है, कुल मिलाकर दो मेडिकल आपको देने होंगे, क्वालिफाई करने होंगे। तो आपका physical plus document verification plus medical तीनों एक दिन होगा Stage 2 में। बाकी मेडिकल को लेकर कोई ऐसा अपडेट आया नहीं है कि मेडिकल इस बार कैंसिल होने वाला है। पिछली बार तो कोविड की वजह से कैंसिल कर दिया गया था, लेकिन आपका होगा इस बार Stage 2 में। कुल मिलाकर आपको दो मेडिकल देने होंगे, एक तो स्टेज सेकंड का और एक स्टेज थर्ड का। यदि आप सेकंड क्लियर कर लेते हो तो स्टेज थर्ड का मेडिकल होने वाला I N S Chilka में, ठीक है, फाइनल आपका मेडिकल होगा। और सेकंड होगा दोस्तों आई सी जी के Exam Center पर। तो ये वाली बात आप क्लियर समझ चुके हो। अब बात करते हैं हम आपके फिजिकल के बारे में। फिजिकल में क्या होगा क्या नहीं। दोस्तों 1600 मीटर आपकी रनिंग होगी, यानी कि 1.6 किलोमीटर रनिंग होगी, जो कि आपको 7 मिनट में कंप्लीट करनी होगी। पूरा टाइम आपको मिलेगा, ऐसा नहीं है कि 7 में ऐसा 6 मिनट हो जाएगा, 5 मिनट हो जाएगा, नहीं, आपको 7 मिनट करेक्ट दिया जाएगा और आपको कंप्लीट करनी होगी। यदि 7 मिनट से ज़्यादा हो जाता है तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ये बात ध्यान रखनी है। पूरा टाइम आपको मिलेगा और 20 उठक बैठक आपका होगा एंड 10 पुशअप्स आपका होने वाला है। ये नॉर्मल होता है आपका फिजिकल, तो आप आराम से क्वालिफाई कर पाओगे। यदि आपने तैयारी करना शुरू नहीं करा तो शुरू कर दो, क्योंकि दोस्तों आपके स्टेज सेकंड बहुत जल्दी होने वाला। बाद मत कहना कि सर आपने बताया नहीं, आपका रिजल्ट भी बहुत जल्दी आएगा। हालांकि हमने वीडियो बना दिया है, यदि देखा नहीं है तो देख लेना, चैनल पर वीडियो मिल जाएगा। और हाँ दोस्तों, Indian Coast Guard जुड़ी एक एक जानकारी हम आपके लाते हैं। यदि आप चैनल पर नहीं हो, पहली बार आई हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। फिजिकल के बारे में हमने आपको बता दिया है कि आपका पीएफटी बिल्कुल नॉर्मल होने वाला है। 1600 मीटर रनिंग, 20 उठक बैठक और 10 पुशअप्स। बाकी दोस्तों जितना हो सके आप पुशअप्स की तैयारी करो, क्योंकि सबसे ज़्यादा बच्चे इसी में निकाले जाते हैं। आप एक रूटीन बना लीजिए सुबह, दोपहर और शाम का, जितना हो सके उतना पुशअप्स कीजिए जितना आपको लगा सकते हैं, ठीक। बाकी 20 उठक बैठक होता है, आप इसे आराम से क्लियर कर सकते हैं, सबसे इजी होता है, ठीक है। और दोस्तों आप डॉक्यूमेंट तैयार कर लो, क्योंकि आपको काफ़ी कम टाइम मिलने वाला है इस बार फिजिकल की। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए वीडियो बना रखा है, यदि देखा नहीं है तो देख लेना। स्टेज 2 के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ेगी। और रही बात दोस्तों आपके फेज़ 2 की, यानी कि स्टेज सेकंड की, तो ये कब होगा? जैसे कि आप जानते हैं कि नोटिफिकेशन में क्लियर दे रखा है कि आपका जो होने वाला फिजिकल वो होगा अक्टूबर में, अक्टूबर के एंड तक करा दिया जाएगा, जो कि महीना चल रहा है। लेकिन दोस्तों अभी रिजल्ट आया नहीं है एंड आपका स्टेज सेकंड उससे पहले नहीं होने वाला है। पहले तो आपका रिजल्ट आएगा, कट ऑफ जाएगी, उसी के बाद तो आपका स्टेज सेकंड होगा। दोस्तों ध्यान दीजिए, यदि आपका रिजल्ट इस वीक आ जाता है तो आपके फिजिकल इस महीने में हो सकते हैं, इस महीने में करा सकती है आईसीजी यानी कि लास्ट में, नहीं तो कंफर्म है कि नवंबर में आपके फिजिकल होने वाले हैं, स्टेज सेकंड होने वाले हैं, ठीक है। ये बात आप क्लियर समझ चुके हो। बाकी आप जितना हो सके फिजिकल की तैयारी करो। रनिंग यदि आप आज से शुरू करते हो तो भाई आराम से निकाल दोगे, 1600 मीटर आपकी रनिंग होगी और 7 मिनट आपको पूरा दिया जाएगा। सुबह शाम जितना हो सके रनिंग कीजिए और ज़्यादा फोकस आपका होना चाहिए पुशअप्स पर, ठीक है मेरे भाई। जितना हो सके दिन रात एक कर देनी है आपको, वक्त आ चुका, बाद मत कहना है कि सर आपने बताया नहीं। जब आपका रिजल्ट आ जाएगा काफ़ी कम टाइम मिलने वाला दोस्तों आपको तैयारी करने के लिए, तो लग जाओ पीएफटी की तैयारी में। एंड फिजिकल भी दोस्तों आपका होने वाला है। और जो भी आपको समस्या हो उस समस्या का समाधान पहले निकाल लेना, ताकि आगे जाके ये समस्या बड़ी नहीं बन जाए और आप सीधा एग्ज़ाम से बाहर नहीं हो, ठीक। ये हम आपको पहले बता रहे हैं। प्राइवेट पार्ट हुआ उसको चेक करा लेना, क्योंकि बहुत बच्चों की समस्या होती है भाई, देख लेना पहले ही, ये काम पहले करा कर रख लो, क्योंकि आईसीजी बहुत सख्त होती है, ज़रा सी लापरवाही करोगे तो सीधा आउट कर दिए जाओगे। तो इन बातों से बचना है आपको। और जहाँ पर भी दोस्तों आप टेस्ट कराओ, जो भी आपको समस्या हो तो पहले करा कर रख लेना, और वो सभी डॉक्यूमेंट आपको दोस्तों टेस्ट हुए वाले डॉक्यूमेंट आपको अपने सेंटर पर लेकर जाने होंगे स्टेज सेकंड में। यदि वहाँ पर कोई परेशानी आती है, आँख में, कान में, नाक में, हाथ पैर में या प्राइवेट पार्ट में, उसका टेस्ट आप लेके जाओगे यानी कि रिपोर्ट लेके जाओगे तो आपको निकाला नहीं जाएगा। आप दिखा सकते हो कि सत्यापित कर सकते हो कि हमने बाहर टेस्ट कराया था और हम फिट थे और आपको अनफिट करेंगे आईसीजी तो भाई आप क्लियर हो चुके होंगे पहले ही। हम आपको एक बात पहले समझा रहे हैं, तो इन बातों का ध्यान रखना। ये छोटी छोटी बात है दोस्तों, आप समझदार हो, आप कर लोगे, ठीक है। बाकी आप नीचे कमेंट करके बताओ जो भी आपकी समस्या है मेडिकल में दोस्तों, आप नीचे कमेंट कर देना, वीडियो आपके लिए आ जाएगा, ठीक है। और रही बात दोस्तों आपके रिजल्ट को लेकर, जब भी आपका रिजल्ट आएगा तो सबसे पहले जानकारी हम आपको Telegram के जरिए देने वाले हैं। यदि आपने Telegram ज्वाइन नहीं कर रखा है तो ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। नहीं तो आप ऐसा करना, Telegram पर जाना, सर्च करना Gee Study, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना। मेडिकल को लेकर एक अलग से वीडियो आएगा, क्या क्या होता है, कैसे चेक होता है और आपको किन किन बातों से बचना है, ठीक है। तो ऑलमोस्ट हमने स्टेज 2 को लेकर सबको जानकारी दे दी है। अब जो भी आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट कर देना। भैया आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर दो, शेयर कर दो। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखो। जय हिंद।